नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। आप देख रहे हैं एस पी न्यूज़ चैनल में सभी दर्शकों का स्वागत है। ये उत्तर प्रदेश के सीतापुर रेवसा क्षेत्र की तस्वीर ग्राम पंचायत हुसैनपुर खानी बाहरपुर की है, जहां पे उस दरवाजे के ऊपर हम पहुंच चुके हैं जो ग्राम पंचायत हुसैनपुर खानी बाहरपुर एक युवक को घाघरा नदी के अंदर अपना निवाला बना लिया और उसको खींचते हुए पानी के अंदर लेके गया और हमला कर दिया और उसकी घटनास्थल के ऊपर मौत हो गई। और थाना जनपद बहराइच के थाना हरदी के अंतर्गत में आता है ये सीमा, जहां पे काफ़ी लोगों का हुजूम भी उनके दरवाजे के ऊपर एकत्रित है और सभी की आंखें नम हैं और जो सुनता है वो दौड़ता उस दरवाजे के ऊपर चला आता है। और हम तस्वीर दिखाएंगे जो उनके बच्चे हैं छोटे-छोटे और चार दो लड़कियां दो लड़के हैं उस युवा के। और क्या करने गया था नदी के किनारे जो उसके ऊपर मगरमच्छ ने हमला कर दिया और घटनास्थल के ऊपर उसकी मौत हो गई। और उसका क्या पता क्या निशा है, उसकी पुष्टि दूसरे पार्ट में दूसरे वीडियो में हम आपको पूरी जानकारी देंगे, विधिवत से पूरी जानकारी देंगे। और ये ग्राम पंचायत हुसैनपुर खानी बाहरपुर की तस्वीर है उस दरवाजे की, जहां पे एक क्षेत्र में हाहाकार मच गया और सनसनी फैल गई। सभी की आंखों के आंसू छलकते नजर आ रहे हैं। हम चलते हैं परिवार के बीच में और उनसे बात करेंगे। और थाना हरदी जनपद बहराइच के सीमा में अब हम चल रहे हैं वहीं, और वहीं से पूरी खबर को कवरेज करेंगे और पूरी घटना के बारे में आप लोगों को हम जानकारी देंगे। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। बने रहिए हमारे साथ और शेयर करें, कमेंट करें, लाइक करें इस, इस खबर को ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि लोग घाघरा नदी के अंदर मछली मारने को लेकर के, मवेशी चराने को लेकर के, शौच को लेकर के लोग नदी के किनारे घूमने टहलने के लिए ना जाएं। और प्रशासन के द्वारा बताया भी गया, अलर्ट भी किया जा रहा है। बराबर बाढ़ राहत दल बचाव की टीम के द्वारा अनाउंसमेंट भी किया जाता है और सभी को जागरूक किया जाता है कि घाघरा नदी के किनारे ना जाएं, क्योंकि ये बाढ़ क्षेत्र इलाका प्रभावित इलाका है। और चलते हैं हम।